Pikachu.
Hello guys, welcome back to another new video. तो आप सभी के बहुत सारे मैसेज आए कि कोई हिंदी डब movies पर वीडियो बनाओ, बट ऐसा है कि अभी तक जितने भी हिंदी डब movies थे उन सभी पर हम वीडियो बना चुके हैं एंड अभी कोई न्यू अपडेट भी नहीं है हिंदी डब का। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिंदी सब anime movies पर। और हाँ, आप हिंदी सब को कुछ कम मत समझना क्योंकि ये बहुत ज़्यादा खतरनाक होते हैं। पोस्ट डालने के बाद बहुत ही पॉजिटिव रिप्लाई आया, उसके लिए thanks. And इस वीडियो में हमने हिंदी सब इसलिए चूज़ किया क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होते हैं। एज अ एग्जाम्पल मैं आपको डोमेस्टिक गर्लफ्रेंड के कुछ डायलॉग सुनाता हूँ। मैं उस जैसे छूती को फिर कभी नहीं देखना चाहूँगी। नेक्स्ट वन, क्या सुबह तक मेहनत करनी चाहिए, बात अच्छी है बट इतनी भी नहीं कि फटके फ्लावर हो जाओ। एंड लास्ट वन मेरा फेवरेट, अरे बेंचो हमसे मिलने के लिए सब इधर ही है। गाइस, ऐसे बहुत से anime सब आपको एनिमेज में देखने मिलेंगे और बहुत ही मजा आएगा। तो आज की वीडियो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं।
I like me better when I'm with you.
तो नंबर फाइव पर है the secret world of Arrietty. ये मूवी दो हज़ार दस में रिलीज हुई। ये fantasy world based anime movie है। तो स्टोरी है जो बॉय नेम शू अपने समर वीक पर अपने मदर के चाइल्डहुड हाउस पर आता है। फर्स्ट डे ही उनकी जो कैट है निया, वो किसी पर हमला करते हुए उसे दिखती है। तब उसे एक क्विक बट थोड़ा सा ऐसा इमेज दिखता है Arrietty, young borrower girl, जिसकी साइज हमारे हाथ के जितनी होती है। वो अंडरग्राउंड में अपने होम के लिए जाती होती है। बाद में कुछ सिचुएशन में वो दोनों भी आमने सामने आते हैं, शू एंड वो young girl. Because of her size उसे बहुत सारे एडवेंचर करने पड़ते हैं एंड वो शू एंड वो दोनों बेस्ट फ्रेंड भी बनते हैं, जिसकी वजह से उनमें कुछ प्रॉब्लम्स भी आती है। ये मूवी बहुत ही अच्छी है। नेक्स्ट नंबर फोर पर है the whisker away. ये अभी दो हज़ार बीस में रिलीज हुई है एंड इसका जो इंग्लिश डबिंग है वो इस जून अट्ठाईस को आ सकता है। ये मूवी बहुत ही इंटरेस्टिंग है, थोड़ी इमोशनल, थोड़ी कन्वर्सेशन एंड न्यू है, तो आप इस मूवी को ज़रूर देखिएगा। तो story goes Mio Sasaki, unhappy middle school girl जो कि ताको नाम एक टाउन में रहती है एंड उसका जो रिलेशनशिप होता है अपने स्टेप मदर के साथ कुछ अच्छा नहीं होता। एवरीडे वो अपने क्रश केंतो इनोदो को फ्लर्ट करने जाती है बट वो उसे रिपीटेड रिजेक्ट करता ही रहता है। बट स्टोरी में इंटरेस्ट तब आता है जब उसे एक mysterious mask seller Nohe mask देता है, जिससे वो कैट में ट्रांसफॉर्म होती है एंड कैट में ट्रांसफॉर्म होने के बाद वो अपना सारा टाइम हिनोदो के घर ही बिताती है। वैसे भी ऐसा चांस कौन छोड़ने वाला है। आगे की स्टोरी भी बहुत ही इंटरेस्टिंग है एंड होल मूवी भी बहुत ही अच्छी है।
नंबर तीन पर है the boy and the beast. ये टाइटल आपको सिमिलर लगेगा बट मूवी पूरी अलग है। ये मूवी दो हज़ार पंद्रह में रिलीज हुई। पोस्टर देखकर आपको पता ही चल जाएगा, the boy and the beast. ये जो स्टोरी है वो अल्टरनेट यूनिवर्स के एडवेंचर की है। The boy rain इस अल्टरनेट यूनिवर्स में स्लीप होता है एंड वहाँ उसे एक बियर मैन कुमातेत्सु अडॉप्ट करता है एंड उसे एक न्यू नेम देता है Kyota. This is a really interesting and comedy story जिसमें क्योता दोनों वर्ल्ड में थ्रस्ट यानी कि पिस जाता है एंड उसके इस न्यू एडवेंचर लाइफ में वो क्या क्या करता है ये देखने में आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। बहुत ही अच्छी मूवी है। नंबर टू पर है the perfect blue. ये मूवी नाइनटीन नाइंटी एट में रिलीज हुई। जब भी नाइनटीन का नाम सुनता हूँ वो घोस्ट वाली मूवी की याद आती है। ये मूवी जो है वो है मीमा कोरेगाय, जो कि मेंबर होती है एक जापानीज आइडल ग्रुप की, बट वो म्यूजिक से रिटायर होती है क्योंकि उसे अपना करियर एक्टिंग में करना होता है। बट उसी के साथ उसके साथ उस टाइम में कुछ हादसे होते हैं जिसकी वजह से उसकी जो ग्रिप है रियलिटी पर वो छूटने लगती है एंड उसके जो करियर पर भी है वो बहुत ज़्यादा अफेक्ट करता है। ये जो एक फैंटेसी वर्ल्ड एंड रियलिटी इन दोनों के बीच की है मूवी है एंड देखने में बहुत ही अच्छी है। नेक्स्ट एंड लास्ट मूवी है नंबर वन कलरफुल। ये मूवी दो हज़ार दस में रिलीज हुई। स्टोरी जो है उसके फैंटेसी, मिस्टीरियस पास्ट एंड ऐसे थिंग्स पर है। मरने के बाद डेथ स्टेशन पर सोल को बताया जाता है भाई तू तो लकी निकला यार, और फिर उसे फिर अनदर चांस मिलता है फिर से जीने का। फोर्टीन ईयर्स बॉय माकोतो जिसने सुसाइड कर लिया है, तो उसी के बॉडी में ये न्यू सोल अपना फिर से न्यू लाइफ स्टार्ट करती है। सो प्रेजेंट सोल जो है माकोतो में है एंड उसे फिर वो दो मिस्ट्रीज है। पहला तो ये, भाई मैंने ऐसा कौन सा काम कर दिया पिछली लाइफ में कि मुझे ये फिर से चांस मिल गया, एंड सेकेंड वन माकोतो ने सुसाइड क्यों किया। इन दोनों मिस्ट्रीज के साथ मूवी बहुत ही अच्छी और बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो गाइज आज की वीडियो यहीं पर खत्म। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कीजिए। एंड आपको बहुत बहुत thanks कि हमारे टू के कंप्लीट हो चुके हैं। ऐसा ही सपोर्ट बनाए रखिए। जल्दी हम फाइव के भी पहुंचेंगे ऐसी आशा रखते हैं। And thank you again, bye bye.
फिर क्या बोलता गरज आज हो गईला मरत को बाइको की गरज मेरे को कायको ने गरज में अकेला बरस में सरस में चरस में बरसेगा तू मेरे को मिलने को दस टाइम तरसेगा टर्की में बचेगा।